प्रगत जी जी महराद जी आफी को देवी यक्य में आउती देने आना होगा और हाँ कोरे कपड़े पेहन के आईएगा जी महराज कोरे कपड़े? कोरे कपड़े तो शायद मेरे पास है नहीं फिर भी देखता हूँ सुधा को पूशता हूँ शायद उसके पास कुछ हूँ सुधा? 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 हाई ये कुरा कपड़ा है? अरे बेटी, देखो ये कुरता? बाबा, ये कुरता? बेटा, वो देवी के यंगे में आहुती देने जाना था उसके लिए कोरे कुरते की जुरुवत थी इसलिए पहन लिया तो तो अपने दमाद का कोई भी कपड़ा निकाल के आप पहन लेंगे? बेटा, मैंने तुम्हें बहुत आवाजी थी तेकि तुम्हारा कोई जवाब ही नहीं है बाबा, थोड़े देर के लिए हम बजार क्या चले गए? आपने तो बच्पना शुरू कर दिया उतारिये गुर्दा दमाजी जरा इससे समझाओ ना बाबा, ठीक कहरिये सुधा उतारिये इसे याजी से आके आपको वाफस करतूंगा बाबा, आपका दिमाग तो काम करता है नहीं लेकिन कानों से सुना ही तो पड़ता है ना उतारिये इसे पैटे जरा दमाजी को सुझाओ ने सही तो कह रहे हो, समझ भी नहीं आरा आपको उतारिये कुर्ता, वहना मैं उतारूंग कुर्ता उतारके कम्रे में रख दीजेगा चलो आप कुमारी हो? हाँ हाँ हम पुजा करके निकलेते हैं, आपके लिए दक्षिना लाएं अरे बेटा ये आपके लिए मा के भक्त ने मुझे ये दान में दे दी तो मैं आपके लिए ले आए आपके कपड़े पुराने हो गए थे ना? वाँ बेटी, तेरा कितना खाल रखती है तेरा कितना खाल रखती है तु तो मेरे लिए साक्षात विद्यवासनी माने आपके लिए ज्यवासनी आरती पढ़े सुने जो कोई विने है शिवत्त मिष्टी आप बेटा पाबा में तुल्ची मांको पानी देखे आती हू अच्छा बेटा, ठीक है जा भगजी, प्रणाम भगजी, प्रणाम, प्रणाम प्रणाम, प्रणाम प्रणाम और कैसे हैं सब? माता की कृपा है माराज जी संद्यारती के लिए फूल लाया था हाहा कुछ रहो, कुछ रहो अरे भाई, कभी-कभी गुलाब के फूल भी लियाया करो पिलकुल माहराजी, जरो अरे पगजी इतने सालों में मैंने आपको कभी भी सफेद रंग के अलावा और किसी रंग का कुर्ता पहने में नहीं देखा फिर ये रंग कैसे? इसके पीछे दैविक चमतकार की एक कहानी है अच्छा? बदाईए क्या? मुझे देवी यग्य में आहुती देने के लिए जाना था और कोरा कुर्ता पहन के जाना था मैं बहुत परिशान था लेकिन कोरे कुर्ते का इंजाम नहीं हो रहा था थोड़े देर की लिए आम बजार क्या चलेंगे आपने तो बच्पला शुरू कर दिया उतारिए कुर्ता बना मैं उतारू अरे? आपकी आखों में आसो भगत जी? एहाँ, ये खुशी के आसो है माता क्याशीर्वात क्या आसो? चाचाच़ मैंने बहुत कोशिश की लेकिन में कुरे कुर्ते का इंसाम नहीं कर सका और इसी परेशानी के हालत में मैं बिन दिवास्नी माता के मंदिर में चला गया वहाँ मुझे मंदिर में कुमारी मिल गई और कुमारी ने मुझे कुर्टा लाके दिया और मैं यग्य में गया कुरा कुर्टा पहन के वहाँ मैंने आहुती दी जो मुझे आनंद करी अनुभुती हुई तो मैं आपको बता नहीं सकता और वो यही कुर्टा है किया हुजा किया मुझे इतना असी मानत मिला जैसे देवी की असीम कृपा मिल रही हो इसलिए मैं आज यही धारण किया हुए यहां अगजी अब सच कह रहे हैं मा के दरबार में ऐसे चमतकार तो रोज ही होते रहते बस मा के उपर आस्थर हमी चाहिए कैसा चमतकार बाबा और मुझे इस कूर्टे का क्या काम आपको यह कूर्टा आने वाला नीटा इसलिए मैंने यह भगजी को दे दिया और आप थोड़े हो इनसे हो मोटे हो एक आवश्चक शूचना आप सभी को सूचित किया जाता है कि पिछले एक महीने से इलाके में बच्चा चोरी की घटना है तो रुभाग वर्ष काफी बढ़ रही है इसलिए अपने बच्चों पर कली निगरानी रखें और उन्हें आवश्चक होने पर ही घर से बाहर जान ज्यादा तरगाय हुए बच्चों के उम्र बारा साल से कम बताई जा रही है इसी पेटन को ध्यान में रखते हुए पुलिस अपरादी की खोज में है उन्हें उमीद है कि उन्हें जल्दी ही काम्याभी हासिल होगी और पुलिस हर्म आब आपको आगा करती है कि कृप्या वो अपने बच्चों का ध्यान रखें जैसा कि आपको पता है बच्चा चोरी की घटनाएं आम होती जा रही है हलो हां मामा और यार एक प्रॉब्लम हो गई है क्या हो गया है अपने स्टॉक में से एक बच्चा भाग गया तुब एक काम कर एक बच्चा उठा ले है मामा आपको पता है ना किती सक्ती चल रही है देख रहे हो ना अरे हां देखा मैंने न्यूस पे सब फाल्दू की बात है तुटेंचम मतले थोड़ा बोत तो हमें भी अलर्ट रहना पड़ेगा ना तो रहेंगे अरे धन्दा थोड़ी बन कर देंगे इसके चक्कर में मामा रिस्क है एक बच्चा कम जाएगा तो काम नहीं चलेगा क्या अभी थोड़ी देर पहले ही मेरी उससे बात हुई थी उसने कहा एक ज्यादा होता चलेगा लेकिन अगर कम हुआ तो बिलकुल नहीं चलेगा तु तु डेख यार किसी का बच्चा उठा है तु यार आमा देखो ना किसी और से करवालो तो एक काम करना तु पैसे मांगने भी मेरे पास मता ना तुझे तेरे अपाइस बेटे के इलाज के लिए पैसे चाहिए ना अब वो जब नहीं मिलेंगे ना तब मैं तुझे देखूँगा नहीं नहीं मामा मैं करूँ मों करूँ मैं बच्चा लाकि देता हूँ आपको यह हुई ना बात चल जा अब लग जा काम पर और सुन ध्यान से करना ठीक है जे मुम्मू मेरा बेटा हुई यह एगण पी दूटा मेरा बेटा अरे मेरा शोना राजा बेटा थोड़ा सखाले अले बिला बेटा कुलोः थोलो थोलो जा थोलो जा थोलो सम्मूँ ख़़़़़गई सुनी, आपका मामा आपका भला नहीं चाग, वो बस आपसे अपना काम निकलवा रहे हैं, आप उनके साथ काम मत कीजिए, इसे गलत काम करके एक दिन आप मूरे फस जाओगे मुझे ना अपने बच्चे को उसके पाउं पर खड़ा करना है, उसके लिए पैसे लगेंगे, जो मामा ही दे सकते हैं, मुझे उनका काम करना पड़ेगा, वो जो बच्चे उठाएंगे, वो किसी के बच्चे नहीं है, क्या, प्लीज एसे मत किजिए, बस, मुझे क्या करना क्या नहीं करना चाहिए, यह मैं तुम से नहीं सिखूँगा, सारी दुनिया की जिम्मेदारी नहीं ले रखी है मैंने, मुझे मेरा बच्चा ठीक करना है, उसके लिए जो बनेगा वो मैं करूँगा रोहन, कब से खें़रो बिटा, आप तो अंदर आ जो, हाँ मा, आप चलो मैं आता हूँ, ठीक है चलो मैं को जो जो आएंगा जो बनेगा हो जो, हाँ मा मैं आता है हे मा, दूद गिरना तो अब शोगुन माना जाता है रोहन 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 रो हेलो, भावी रोहन आया आपकी बस, नहीं आया, हेलो, अपू रोहन आया गया, नहीं आया, क्या हो भावी जी, क्यो रोह रही है, पता नहीं देखो ना भाई सब रोहन पता नहीं कहा चला गया, दोस्तों थे पता कि यह उनके भापी भी नहीं गया, कली पुलिस वाला गूंगूं कर रहा था, कि बच्चा चोड से सोधान रही है, आप चिंता मत करिये भावी जी, हम करो को किया है, रहा है, भावी कहा चार कि बच्चा पावी है तक प्रा कर व..? क्या आ दोस्तों सब्सक्तों से बच्सयों किnd्तिततकलjas खूंग् मैं अच्छा लोटादो माँ मुझे मेरा नौटादो माँ मुझे मेरा नौटादो माँ मेरा भूची चरो करो माँ पुझदी मे तूरी दुते, जय जय रे महिशास्वर मर्दीनी रम्यक पर्दीनी शेलसते भई जग जंबव नंबक दंबव नंप्रिय वासिनी हासरते शिखली शिरो मणी तुंग निमालय शुंग दिजालय अंनकते क्चार पडिया का सयर्भी स्वेर के स। क्चार पिर्थिण म अर्थिद्टम्ondernフ obtainी अछु करुछ क्चार प्ति व्या कि लिंग रिषिण वैं। वैं लिद्टम्न एवा कि लिर्थिव करक। क्पारीप殖 वैं, तो बेडिके देग कि उसने कहा एक ज्यादा हगोदा चलेगा लेकिन अगर कम हुआ तो बिल्कुल नहीं चलेगा काका आप मुझे आगे तक छोड़ देंगे मेरा पाव बहुत दुख रहा है आप मुझे तिसरे मोड़ पर छोड़ दीजे में चले जाओंगी आप मुझे तिसरे मोड़ पर छोड़ देता हूं एक काम करो ये तब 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 तुम बिस्किट खाओ नहीं मुझे भूक नहीं है अरे खालो बहुत स्वादिश्ट है ये स्वादिश्ट है या फिर बेहोशी वाली दवाई है मुझे बेचने के लिए जैसे तुम उस बच्चे को बेचने जा रहे हो तुमको इस सब कैसे बता चला? कौन हो तुम? मैं कुमारी हूँ मैं मा विंदेवासनी की भक्त हूँ और मा के भक्त को सब पता होता है तुम जो ये करे वो गलत चीज है ये काम छोड़ दो कौन है ये लड़की अंकर्ज आँ बोल वो आनंद नगर इलाके से ना मैंने दो बच्चे के ड्नाप कर ली है अरे तो उन दोनों को लेकर आना बोन क्यों कर रहा है ती अरे मामा एक गड़बड हो गी है मेरी गाड़ी खराब हो गी है वहाई वो को लगने वाला दुलाती नगर वाला रोड है न वहाँ पे आप वहीं आ जो फटा फट से बस हाँ तू टेंचा मतले मैं दस से पंदा मिनिट में पहुंसता हूँ हाँ जल्दी आप तुम्हे क्या लगता है तुसरों का बच्चा किटनैप करके तुम अपना पेटा ठीक कर लोगे गलत काम से आज तक किसी का भला नहीं हुआ है मारा मूह नहीं बांदा इसका मतलब यह नहीं है कि तुम मुझे ग्यान दोगी समझी तुम्हारे ग्यान से ना मुझे फरक भी अलो अरे वामा आप आए नहीं अभी तक अरे बस रस्ते में ही पहुच रहा हूं थोड़ा सा इंतिजार कर ले बस थोड़ा सा जल्दी आओ वो यहां नहीं पहुच पाएंगे लेकिन उससे पहले पुलिस यहां ज़रूर पहुच जाएगी इस गाड़ी को भी अभी खराब होना था कभी सोचा है अगर तुम जेल चले गए तो तुम्हारे बेटे का क्या होगा तुम्हारा मुँ बंद करना ही पड़ेगा हाँ पंकज अरे मामा आप आये नहीं अभी तक अरे यार मेरी गाड़ी खराब होगी रस्ते में कितना टाइम लगेगा आपको मेकनिक को बुलाया है भी करा क्या आता हूँ मैं मामा आप समझ नहीं रहे होगी मैं दोदू बच्चे को किड्नाप करके बीच सड़फ पे खड़ा तो इसके सैरन की आवाज आ रही है अगर वो यहां तक पहुँच गए न अच्छा नहीं होगा आरे तू डर मत तू रुख वही पर मैं कोई दोसी गाड़ी लेकर अभी आता हूँ आपक जल्दी आओ मुह बांदने से क्या फाइदा होगा पहले हाथ तो बांदो मैंने बांदा तो था फिर कैसे खुल गया हो ना हो जरूर ये किसी इश्वर का रूप है मुझसे बहुत बड़ी गर्थी होगी मुझे माफ कर देजी अगर गर्थी का ऐसास हो गया हो तो माफी मुझसे नहीं मां विंद्यमाशनी से जाके मांगो वो सब ठीक कर देंगे चे अगर बड़ी बच्चे को मैं घर तक छोड़ देता लेकिन मेरी गाड़ी खराब हो गई है इसे चोड़ने जाना ठीक नहीं होगा वहहां सब लग तुमें ही डूल रहे होंगे मैं इसे चोड़ दूंगी तुम जाओ ठीक है और सुनो और अपने पूरे परिवार के साथ मा विंदेवाशनी के धाम जरूर जाना मैं बिल्कुल जाऊँगा पूरे परिवार को लेके सब के साथ जाऊँगा तो चले करने बाष्नी ऑखने के साथ मकैत। और विंदो जिवासनी मताओ की और को वाशन के धर्वार की और को वाशन के दार्णी की जे पहने माविन दवसनी आपके बहुत चमतकार सुने है एक चमतकार मेरे भात प़ें बहुत उमेदा भुरुत उसे स्ट्राइनिया आपके दृआरमे मेरे बच्चे को ठीक कर तो है माविन दवसनी मेरे परिवार पे अपनी कृपा बनाये रखने मेरे बच्चे को जल से जल ठीक कर देना बच्ची कहा है? आने वाले हैं कुमारी अरे कुमारी आप यहां कैसे? मैं तो यही रहती हूँ कौन है यही तो कुमारी है इन्होंने तो मुझे सही रा दिखाई थी और मैंने प्रण ले लिया जीवन में कोई बुरा खाम नहीं करूँगा तुम चिंता मत करो अब तुम मा के धाम आ चुके हो वो सब ठीक कर देंगी मैं वो आपको बच्चा गैंग चोरी के बारे में कुछ पता नहीं था आपको कैसे पता चला? वो मैं मंदर जा रहा था ना तो मैंने बाहर किसी को फोन पे बात करते हुए सुना वो कह रहा था उनके सर्दार का नाम प्रभाकर यादव है वो कहीं लक्षमन कॉलनी में रहता है उनका हुलिया कुछ स्याद है? नहीं, मैं तो सिर्फ बात करते वही सुना हुआ मैं अपने सीनियर अधिकारी को जाके अभी बताता हूँ जी, शुक्रिया अधिशक्ति नमोन महा, महादेवी नमोन महा जै मताठी, जै मताठी, जै मताठी, जै मताठी... हुआ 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 हु कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो खुश्रो, खुश्रो, बटो तो गीता में कहा गया है हम तुम सर्व पाप पेभ्यो मुक्षियामी मा सुच इसका अर्थ है कि हम सब को अपने पापों के लिए ईश्र से एक शमा मांगनी पड़ेगी वो हमें शमा कर भी देंगी परन्तु हमें अपने हिर्दे से एक शमा मांगनी पड़ेगी उसा एक बाद कांट मांद लीजिए पाप हर रोज होते हैं हमारे आसपास हर जगे पाप होते ही रहेंगे और हमारे पुन्ने उन पापों की बराबरी भी नहीं कर सिलते लेकिन हमें उसके लिए इश्वर से क्षमा मांगनी ही पड़ेगी और चिंता की कोई बात नहीं है इश्वर तो है इस श्रिष्टी में विद्यमान, विराजमान की वो हमारे पापों के लिए हमें माफ करें लेकिन हर बात इस पे निर्भर करती है कि हम पूरे दिल से उससे क्षमा मांगे और हर बात इस पर भी निर्भर करती है कि हम किस भाव सेक्षमा मांगते हैं उसा यानि पूरी आस्था पूरे विश्वास के साथ आप सब लोगों को उसेक्षमा मांगनी पुड़े तो आज के लिए सभाज यहीं सवाप्त करते हैं कल फिर मिलेंगे, ठीक है न? बोलिए मा बिंदिवासनी की जैन! हाँ, कहिए? कृपालु महराजी, आपको तो सब जानते हैं आज आप से हमारी भेट हुई है और हमारे भाग्य भी धन्य हो गया जी कृपालु महराजी, आपके धर्शन हो गया मैं धन्य हो गया आपके पताए रास्ते पर चलने से मेरी तो हो जिन्दगी ही पट्री पे आ गई है माविन्दिवासनी ने मुझे माफ भी कर दिया और देखिये न, मेरा बेटा पूरी तरह ठीक हो गया है बस यसी लिए आपके दर्शन करने दुबारा आ गया थे अब मुझे और मेरे परिवार को आशिरवाद दीजे मेरा आशिरवाद तो सदेव आप लोगों के साथ है ये तो बड़े हर्श उल्लास की बात है कि आपका पुत्र सुस्थ हो गया, ठीक हो गया पस एक बात ध्यान में रखिए मा के दर्बार में तो ऐसे चमतकार रोज होते है बस सवाल इस बात का है कि आपकी आस्था और विश्वास मा पे कितना है इस दिये हमेशा अपनी आस्था और विश्वास मा पे बनाए रखिए ठीक है ना? जै माविंदवासनी माई मदद करो लाचार की मदद करो तुम्हारी मनत पूरी होगी मनों कामना पूरी होगी माई मदद करो लाचार की मदद करो अरे बाबुजी आए तुछ जरा दया की द्रिश्टी डालिए अरे दो दिन से भूखा हूं भाई तुम्हारा कल्यान हो जाएगा, माँ तुम्हारा कल्यान कर देगी, मदद करो माई, मदद करो, अरे बाबुजी कुछ मदद करो, भूखे लाजार की, अरे कुछ तो शरम करिये, आज के समय में भीख मांग रहे हैं, जाए कोई काम धंद करिये, अरे देखिये न, ये पाउं क तो क्या हुआ आज के समय में दुन्या में ऐसे लोग भी हैं जिनके दोनों पहर काम नहीं करते लेकिन आपके जैसे भीक नहीं मांगते हैं मेहनत करते हैं और इज़त की रोटी खाते हैं काम चोर कहीं के करते हैं करते हैं करते हैं का करते हैं करते हैं कर दो जब दो जब प्रफ बढ़ से घाई हुआ है कर दो जब दो अब दो Seven मैं तो यही चरणवार मोखी माण गलो क्या πषा on a mother until he am I Owman का परो वर रहना एक दिन मा तुमें सत्य चल ना देंगी कुछ इस लड़की के बात शच्तों नहीं होने जा रही है कि में अपधिश तो नहीं हो जाओंगा कि माँ भींद्यवास ही ने मेरे साथ से सामध करना मुझे मुझे आपाईज मत बनो ना नहीं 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 मैं क्या करूँ नहीं ए मावेंद्यवासिनी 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 है मामी जवासिनी, मैंने बहुत थाप किये हैं, तेरा नाम लेके, पिछले 15 सालों में मैंने कई लोगों को धोके में डाला है, मुझे माफ कर दे, लेकिन मैं क्या करता, मुझे कुछ और काम आता ही नहीं था, इसलिए आज यहां मैं सिर्फ माफे मागने नहीं आये हुगा। में गुहार लगा नाया हूँ, तो बजय कही निया काम दिला दे यो माव माव इंजवासिनी, मुझे अपने पेरों पर खडा होने काहिर दो मा, मुझे कही दूसरा काम दिलादो, मा विंजवासिनी माव मा जराई इस लाचार के ओपर कुछ दया करो, मा तुम्हारी मननत पुरा करेगी, अरे बाबुजी, कुछ दया की नजर डालो, दो दिन से भूखा हूँ, कुछ खाया नहीं है, कुछ मदद करो, अरे कुछ दे दो. अरे भाई, यहां पर कोई दूद का कारोबारी है क्या? वैसे आप क्यों पूछ रहे थे? भाईया, हम हैं दूद का कारोबारी आदे, और जैसा कि तुम बता रहे हो कि यहां पर कोई दुकान ही नहीं है, तो यहां पर तो हमारा धंदा और अच्छा चलेगा, बस एक आदमी मिल जाए, तुरंट दुकान डालता है, आप. आपने मेरे लिए रोजगार भेज़ दिया, यह काम तो में ही करूगा, जै माव इंद्यवासी नी, जै हो, आरे सुनिये, कुछ दूद के पैकेट्स मुझे भी दे दो ना, मैं धंदा करूँगा इसका, तुमें? अरे भाई, इस दूद के पैसे लगते हैं, आहां से लाओ के पैसे? देनी, पैसे हैं मेरे पास, देखो, यह, यह, देखो, देख, गयए, इसे हैं? चलो मान लिया मान लिया कि तुमको दूध हम दे दिये लेकिन भाई इस फटे हाल कपड़े में दूध लेगा कौन भाईया तुम रहने ही दो हम किसी दूसरे आदमी को देख लेते हैं बाबुजी ठेहरो किसी दूस्त्सौ quo कि अॉब्छ हमानने किसी दूस इसाहिवWhen मैएऽएभा-ग जाद किसी दो झश turnaround बाई साथ, मैं ना तो अपंग हूँ और ना ही जन्मजाद बिखारी, मजबूरी और आलसफन ने मुझे अपाईज बना दिया था, लेकिन आप न तो मैं अपाईज रहना चाहता हूँ, और ना ही बिखारी मैं भी आप लोगों की तरह, दुनिया वालों की तरह, इगज़त और इमानदारी से जीना चाहता हूँ मुझे अपने पेरों पर खड़ा होने में मदद करिये भाई, अरे बाबा, महनत करने से भला कौन रोक रहा है आपको, हैं? अच्छा काम करोगे, महनत का काम करोगे, तो सभी लोग तुवहारी सहायता करेंगे, यो भाईयो? बिल्कूर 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 चलो ठीक है एक मिनट भाई ज़रा पकड़ना ये लो हजार रुपिय है ठीक है अगर आज तुमने इन दूद के कैरेट को बेच दिया तो कल से मैं तुमको और भी जारा दूद दूँगा ठीक है मेहनत करो नमस्ते चाचा नमस्ते बेच बेचोगे मेरा आहाँ जुरूर लाइए यह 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 एक लिटर इसना बेच के देख लो अगर बिक जाएगा तो कल वापस लाकर देंगे आएए एक बेच यह लिए चार सुरुपियों ओके चाचा हाँ चाचा जी एक लिटर दूद दीजिएगा और एक ब्रेट का पैकेट हाँ हाँ बड़ा वाला कितने रुपे हुए चाचा जी पैंसाट रुपिय यह लिजिएगा यह लिए जो पहले यहां भीग मांगा करते थे जी लेकिन मुझे किसे ने सला दी कि मैं मेहनत और इमानदारी से कमाई करूँ इसलिए मैंने भीग मांगना छोड़कर यह काम करना शुरू कर दिया अरे वा चाचा जी आप से मिलकर बहुत खुशी हुई मैं फिर दुपारा होंगा दूद और ब्रेड लेनी जी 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 नमस्ते जाते जी दन्यवाद कि आप आप ने तो सच में अरे वाद आपने तो सच में महनत और प्रिमानदारी का काम शुरू कर दिया क्यों नहीं करता है आप ही ने तो मुझे मा भिंद्यवाशनी का संदेश दिया था आप ये साधारान लड़की नहीं है आप ये खुत्माओं का वास है जिसने मुझे भटके हुए आद्बी को सिधिरा दिखा दी तुमारी जय हो तुमारी जय हो अगर चय करनी ही है तो माप बिंद्यवाशनी की करो उनके आशिर्वाद से तो हम सब हैं अगर आप ऐसे ही मह मेहनत और इमानदारी का काम करेंगे तुमाप प्रसंदर रहेंगी और आपको कभी दुख नहीं आएगा अब आप मेहनत करिये मैं जाती हूँ जय बबाब बिंद्यवाशनी जय हो